अलहमत गुरूप के जरीए IPCA क्रिकेट ग्राउंड खानू गाउं में खेली गई चैंपेंट ट्रोफी क्रिकेट के फाइनल में फिट फाइटर्स ने एवो लान वारियर्स को आठ विकेट से हरा कर खिताब जित लिया पहले बल्ले बाजी करते हुए वारियर्स ने अठा ओवर में 125 रन बना कर आउट हो गई जवाब में फिट फाइटर्स ने 14 ओवर में दो विकेट खोकर जीत के लिए 126 रन बना लिये और खिताब जीत लिया फाइटर्स के केप्टन जावेद ने 50 रन की नाबाद पारी खेली टूर्नामेंट के पुरुसकार अंतरास्टी खिलाडी जेपी यादो और विधायक आरिफ मसुद ने तकसिम किये भपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट जी आई पीसी टूर्नामेंट का ये पहला साल था और बहुत शांदार आयोजन रहा इसमें और ये टूर्नामेंट खास तोर पेसी जाना जाएगा क्योंकि डिवीजन के प्लेयर्स जो इसमें अलाउड नहीं थे ये उन लोगों के लिए अच्छा टूर्नामेंट था जिनको मौका नहीं मिलता था और मैं उम्मीद करको हूँ कि आगे चलके ये टूर्नामेंट और बड़ा आयोजन बनेगा आज टीमों मेरा नाम मौम्मद आमिर खार है ये टूर्नामेंट अलहम्द के तत्वधान में करा गया है जिसमें आज टीमों ने भौपाल की हिस्सा लिया था जिसका फाइनल आज फिट फाइटर्स और एवलान क्रिकेट वारियर्स के अंडर हुआ है उसमें फिट वाइट और आमी हमारे अर्शच खाशना रहे हैं और में उनको बहुत करेब सक जानता हूं और जिस तरह से वो बौपाल में किरकेट यह दो बाद गया जारा है उसके हम बच्छों के लिए पाल के लिए है और उनको बच्छों को अच्छा खेलना है उनको ट्रेंग मिले अच्छी म और बड़ी बात यह है कि आज की असमोके पर हमारा जेपी याद हो जो मत्रदेश के लिए फकर है और हम लोग उसको बड़ा इस बात को यह उमीद करते हैं कि भौपाल से लड़का इसने एक मिसाल पेश करी भौपाल के आने वाले बच्चों को एक रास्ता दिखाया और बड हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें